आज की इस वीडियो में हम ONet की रिगार्डिंग बात करने वाले हैं कि ONet में एक ब्लॉग कैसे क्रिएट करें। सो ONet में ब्लॉग क्रिएट करना बहुत ही आसान है, लेकिन ONet में ब्लॉग कैसे क्रिएट करें इसके बारे में जानने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि ब्लॉग होता क्या है, ब्लॉग किसे कहते हैं। तो अगर हम सिंपल तरीके से समझें तो ब्लॉग वो होता है जिसे आप लिखकर लोगों को बताते हैं। अगर आप किसी फील्ड के एक्सपर्ट हैं, किसी फील्ड की रिगार्डिंग आपको अच्छी नॉलेज है, चाहे वो टेक्नोलॉजी की रिगार्डिंग है या फिर इंटरनेट की रिगार्डिंग है, एक्टिंग की रिगार्डिंग है, किसी भी फील्ड के आप एक्सपर्ट हो सकते हैं। अगर यहाँ पर मैं अपना एग्जांपल ले लेता हूँ तो आप सभी जानते हैं कि मैंने onpassive प्लेटफॉर्म को चूज किया है, यहाँ पर सभी चीज़ों को सीख रहा हूँ, समझ रहा हूँ। तो यहाँ पर onpassive की रिगार्डिंग हर एक टॉपिक पर ब्लॉग क्रिएट कर सकता हूँ, ब्लॉग लिख सकता हूँ और लिख कर लोगों को onpassive के बारे में बता सकता हूँ, ऑडियंस तक इन्फॉर्मेशन पहुँचा सकता हूँ। जैसे कि onpassive क्या है, onpassive के प्रोडक्ट्स क्या क्या हैं, वो कैसे काम करते हैं, कैसे हमें बेनिफिट देंगे, कैसे हमें वैल्यू प्रोवाइड करेंगे, उससे हम क्या क्या कर सकते हैं, ईच एंड एवरीथिंग, हर एक चीज़ को यहाँ पर मैं एक्सप्लेन कर सकता हूँ। हर एक टॉपिक पर मैं एक ब्लॉग क्रिएट कर सकता हूँ onpassive के रिगार्डिंग। I hope इस पॉइंट को आप लोग समझ गए होंगे। तो अब यहाँ पर हम ये समझ लेते हैं कि ONet में ब्लॉग कैसे क्रिएट करना है। और मेरी तरह आपने भी onpassive प्लेटफॉर्म को चूज किया है तो आप भी डेली onpassive के रिगार्डिंग किसी भी टॉपिक पर ब्लॉग क्रिएट कर सकते हैं, पोस्ट कर सकते हैं। इसके लिए सिंपल सा प्रोसेस है, आप अपना इकोसिस्टम लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद मेनू बार पर क्लिक कीजिए, then वहाँ पर आपको ONet दिखाई देगा। ONet पर क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही ONet का होम पेज आपके सामने आ जाएगा। होम पेज ओपन होते ही सबसे ऊपर आपको कुछ ऑप्शंस नजर आएंगे। वहां पे आपको एक पेंसिल जैसा आइकन नजर आएगा सबसे ऊपर, उसे हम ब्लॉग कहते हैं। और जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ब्लॉग क्रिएट करने के लिए ओपन हो जाएगा, जिस प्रकार से अभी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, जिसके जरिए आप बहुत ही आसानी से ब्लॉग क्रिएट कर सकते हैं। सबसे पहले आपको एक ऑप्शन नज़र आ रहा होगा ऐड फोटो का, यानी कि अगर आपको कोई ब्लॉग पोस्ट करना है, क्रिएट करना है और उसके रिगार्डिंग अगर आप कोई फ़ोटो सेलेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। ऐड फोटो पर क्लिक करते ही क्या होगा, आप अपने गैलरी में पहुँच जाएंगे। वहाँ पर जो फोटो आपको सेलेक्ट करनी है उस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही क्या होगा, वो फोटो यहाँ पर ऐड हो जाएगा, मीन्स सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन है टाइटल का। टाइटल यानी कि आप किस टॉपिक के रिगार्डिंग ब्लॉग क्रिएट करना चाहते हैं उसका टाइटल यहाँ पर आपको मेंशन करना है। फॉर एग्जांपल मुझे onpassive के बारे में लोगों को बताना है तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा what is onpassive, यानी कि onpassive क्या है। ये मेरा टाइटल हो गया, ये मेरा टॉपिक हो गया। अब इसके बारे में लोगों को मैं बता सकता हूँ, लिखकर समझा सकता हूँ। और लिखने के लिए नीचे एक ऑप्शन है टाइप समथिंग, यानी कि यहाँ पर आप पूरा सारांश लिख सकते हैं। अगर हम हिंदी में बात करें तो आप यहाँ पर पूरा सारांश लिख सकते हैं कि onpassive क्या है, उसके बारे में आप लोगों को बता सकते हैं। और जो भी आप लिखेंगे तो अगर आप उन टेक्स्ट को डिज़ाइन करना चाहते हैं तो डिज़ाइन करने के लिए नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। उन ऑप्शंस के जरिए टेक्स्ट को डिज़ाइन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर किसी सेंटेंस को, बोल्ड करना है तो बोल्ड का ऑप्शन दिया गया है, सिलेक्ट करके आप बोल्ड कर सकते हैं। अगर आपको तिरछा करना है तो उसका भी ऑप्शन दिया गया है, अंडरलाइन करना है तो उसका भी ऑप्शन दिया गया है, फॉन्ट कलर चेंज करना है उसका भी ऑप्शन दिया गया है, फॉन्ट की साइज़ बढ़ानी है यानी कि बड़ा करना है या छोटा करना है उसका भी ऑप्शन दिया गया है। आपको यहाँ पे नंबरिंग की यूज़ करनी है वो भी दिया गया है। हर एक ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएगा, आप अच्छे से डिज़ाइन कर सकते हैं, मीन्स पूरा सेंटेंस आप यहाँ पर लिख सकते हैं। What is onpassive, onpassive क्या है उसके बारे में आप बहुत ही अच्छे से लिख कर पोस्ट क्रिएट कर सकते हैं, मीन्स ब्लॉग क्रिएट कर सकते हैं। और क्रिएट करने के बाद, सब कुछ लिखने के बाद, डिज़ाइन करने के बाद, सब कुछ कंप्लीट करने के बाद नीचे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा पब्लिश। पब्लिश पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका ब्लॉग पब्लिश हो जाएगा, मीन्स सभी ऑडियंस तक पहुंच जाएगा जो ONet को यूज कर रहे हैं। तो वो सभी लोग उस ब्लॉग को देख पाएंगे, लाइक कर पाएंगे, कमेंट कर पाएंगे एंड शेयर भी कर पाएंगे। और जैसे ही ब्लॉग को क्रिएट करके आप पब्लिश पर क्लिक करेंगे तो पब्लिश होते ही क्या होगा, आपके सामने ब्लॉग का पूरा होम पेज ओपन हो जाएगा। या फिर होम पेज ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर जो आपको सर्कल दिखाई देता है उसे हम मेनू बार कहते हैं। और जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो वहाँ भी आपको ब्लॉग का ऑप्शन नजर आएगा। ब्लॉग पर क्लिक करते ही आपका ब्लॉग का होम पेज ओपन हो जाएगा। और होम पेज ओपन होते ही आपके सामने कुछ ऑप्शंस नजर आएंगे, जैसे कि अगर आपने ONet में प्रोफाइल फोटो अपलोड किया हुआ है तो वो भी आपको नजर आएगा। अगर आपने कवर फोटो अपलोड किया हुआ है तो वो भी आपको नजर आएगा। इसके साथ में आपको तीन चार ऑप्शन और मिल जाएंगे, जैसे कि पहला ऑप्शन है ऑल। ऑल पे क्लिक करने से क्या होगा, जितने भी ब्लॉग क्रिएट किए गए हैं आपके द्वारा या फिर ऑडियंस के द्वारा, ऑडियंस मतलब आपके जो फ्रेंड्स हैं जो ONet को यूज़ कर रहे हैं, तो सभी का यहाँ पे ब्लॉग आपको दिखाई देगा जो रिसेंटली क्रिएट किया गया है। वो सभी ब्लॉग को आप चेक कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं एंड शेयर भी कर सकते हैं। तो सभी ब्लॉग आपको यहाँ पर दिखाई देगा। नेक्स्ट यहाँ पे ऑप्शन है माई ब्लॉग। माई ब्लॉग में अगर आप क्लिक करेंगे तो जितने भी ब्लॉग आपके द्वारा क्रिएट किए गए हैं वो सभी ब्लॉग यहाँ पर दिखाई देंगे। उस पर क्लिक करके आप उसको चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। और इसके बाद तीसरा ऑप्शन है ड्राफ्ट। ड्राफ्ट का मतलब ये होता है किसी भी ब्लॉग को सेव करना। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं कोई ब्लॉग क्रिएट कर रहा हूँ और मैं ये नहीं चाहता हूँ कि वो ब्लॉग उसी समय पब्लिश करूँ, तो मैं उस ब्लॉग को सेव एज अ ड्राफ्ट पर क्लिक करके सेव कर सकता हूँ। दो दिन बाद, चार दिन बाद, छः दिन बाद, दस दिन बाद, जब भी मैं उस ब्लॉग को पोस्ट करना चाहूँ, पब्लिश करना चाहूँ, तो पब्लिश पर क्लिक करके पब्लिश कर सकता हूँ। तो जैसे ही आप ड्राफ्ट पर क्लिक करेंगे तो जितने भी ब्लॉग आपने सेव किए होंगे वो सभी ब्लॉग यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। उस पर क्लिक करके अगर आप कुछ एडिट करना चाहते हैं तो एडिट भी कर सकते हैं, ऐड करना चाहते हैं तो ऐड भी कर सकते हैं, जो कुछ भी आप करना चाहें कर सकते हैं। या फिर आप डायरेक्टली पब्लिश पर क्लिक करके उस ब्लॉग को पब्लिश कर सकते हैं, पोस्ट कर सकते हैं सभी ऑडियंस के लिए। इस प्रकार से आप ड्राफ्ट का यूज कर सकते हैं। इसके बाद लास्ट ऑप्शन है क्रिएट ब्लॉग, यानी कि अगर आप कोई नया ब्लॉग क्रिएट करना चाहते हैं तो क्रिएट ब्लॉग पर क्लिक करके आप नया ब्लॉग क्रिएट कर सकते हैं आसानी से। तो इस प्रकार से आप ONet में ब्लॉग फीचर को यूज कर सकते हैं, मीन्स ब्लॉग क्रिएट कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा।
वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।